जय श्री राम प्रेमी भक्तों, यह संकेत बताते हैं कि ब्रह्मांड आपको महान और असाधारण व्यक्ति बनाने वाला है। बंधु, वास्तव में यह सच है। कुछ संकेत ऐसे होते हैं जो स्वयं व्यक्ति समझ नहीं पाता है और ब्रह्मांड के अंदर जो शक्ति है, जो महाशक्ति है, वह कुछ लोगों को चुनते हैं और वो शक्तियाँ किसी किसी व्यक्ति को महान और असाधारण बनाने का प्रयास करते हैं। तो वह क्या संकेत हैं, वो किस तरह के मनुष्य होते हैं, वो किस तरह के व्यक्ति होते हैं, वो किस तरह के इंसान होते हैं, यह आप संकेत समझने का थोड़ा प्रयास कीजिए, क्योंकि महापुरुष बताते हैं, संत समझाते हैं। जो समझ लेते हैं उनका कल्याण हो जाता है और जो नहीं समझते हैं वो चौरासी में भटकते ही रहते हैं। इसलिए मनुष्यों, हे भक्तों, हम आपसे निवेदन करते हैं, हम भी इस लाइन में लगे हुए हैं, आप भी इस लाइन में लग जाइए, तो आपको और कुछ नहीं होगा तो मनुष्य शरीर तो मिल ही जाएगा। तो हमारे संत समझाते हैं कि जो ब्रह्मांडीय शक्ति है ऐसे लोगों को चुनती है, ऐसे लोगों को महान और असाधारण व्यक्ति बनाती है जो इस तरह के होते हैं। नंबर एक, वह जो व्यक्ति सबके दुख सुख में और सम्मिलित होते रहते हैं, जो दूसरे के सुख को अपना सुख समझते हैं, वह कोई महान व्यक्ति नहीं होते हैं। दूसरा यह है कि वह संसार के सारे कार्य करते करते वह भगवान के सुमिरन को, नाम जप को कभी छोड़ते ही नहीं, चाहे कुछ हो जाए। वह नाम जप का, मंत्र जप का इतना अभ्यास करते हैं कि वह भूलते ही नहीं हैं। और जब वो भूलते नहीं हैं तो अपने, उनके अपने कार्य अपने आप बनते हैं। और तीसरे प्रकार के व्यक्ति ऐसे होते हैं जो दुर्बल को, दीनजनों को अपनी हैसियत से ज़्यादा, अपनी लिमिट से ज़्यादा उन्हें वह प्रदान करते हैं जो उन्हें कुछ चाहिए होता है। चौथी प्रकार के व्यक्ति ऐसे होते हैं जो हमारे अंदर पांच चोर हैं, वो उनको मार देते हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह और अहंकार।
वो किससे मार देते हैं? मरते तो नहीं हैं, लेकिन हाँ सूक्ष्म मात्रा में ही रह जाते हैं। वह नाम जप से और अपने जो दुर्गुण हैं उनको ख़त्म कर देते हैं। क्रोध आया तो थोड़ी बहुत देर के लिए आया, उसके बाद तुरंत शांत, जैसे अग्नि पर पानी डाल दिया। क्रोध आया, नाम जप किया, क्रोध खत्म। मोह आया, नाम जप किया, खत्म। यानी कि जो ये पांच विकार है उनको इतना याद रहता है कि किस समय क्या स्थिति है, और वो तुरंत नाम जप करते हैं, क्योंकि उनका नाम का अभ्यास ही इतना होता है। तो वो साधारण व्यक्ति नहीं होते, असाधारण ही होते हैं। तो भगवान ऐसे व्यक्तियों को चुन लेते हैं। तो बंधुओं, ये कुछ इस तरह के संकेत हैं। और यह संकेत भी है कि हर समय जहाँ भी जाते हैं वह केवल और केवल आत्मिक चिंतन करने के साथ साथ अपनी वाणी से जो भी शब्द निकालते हैं वह परमार्थिक होता है, वो आध्यात्मिक होता है, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन का ऐसा अभ्यास बना लिया है। उनकी वाणी में मधुरता होती है, उनके स्वभाव में नम्रता होती है। बहुत ही इस तरह के संकेत थे बंधु। अगर आपने अपने जीवन को ऐसा बना लिया, इन संकेतों को समझ लिया, अपने जीवन में उतार लिया, तो समझ लो भगवान ने आपको चुन लिया है। आप एक महान व्यक्ति हैं, एक असाधारण व्यक्ति हैं, साधारण नहीं हैं। और जितना भी कर रहे हैं उससे और आगे का मतलब बढ़ने का प्रयास करें, ताकि आप उस शक्ति में मिल जाए जैसे नदियां समुद्र में मिल जाती हैं। तो बंधु, आपके अंदर भी ये संकेत नज़र आते हैं तो बहुत अच्छी बात, अगर नहीं आते हैं तो हमसे आपके यही प्रार्थना करेंगे, आप इन संकेतों को समझ करके अपने जीवन में अवश्य उतारें। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।